क्या आपको मालूम है कि फिल्म गाइड पर व्यभिचार को बढ़ावा देने वाली यानी अडल्टरस फिल्म बताकर इस पर प्रतिबंध लगाने की मांग की गई थी? और क्या आपको ये मालूम है कि इस फिल्म को रिलीज करने के लिए तब की सूचना और प्रसारण मंत्री इंदिरा गांधी से लगाई गई थी गुहार? फिर क्या हुआ, बताएंगे आपको। आप बस कीजिए थोड़ा इंतजार और देखते रहिए ब्लैक एंड व्हाइट। दोस्तों, इस एपिसोड में हम बात करेंगे फिल्म गाइड की और इससे जुड़ी एक कहानी की। गाइड कोई साधारण फिल्म नहीं थी। गाइड देवानंद के जीवन का सबसे बड़ा सपना था। दोस्तों, गाइड की बीज उन्नीस सौ बासठ में पड़ी थी, जब अगस्त में देवानंद बर्लिन, पेरिस, लंदन और अमेरिका के लंबे दौरे के बाद भारत पहुंचे थे और पहुंचते ही उन्होंने ऐलान कर दिया था कि वो जल्द ही कुछ बहुत बड़ा करने वाले हैं। पता चला कि देवानंद कोई अंतर्राष्ट्रीय स्तर का काम करने वाले हैं। दोस्तों, इसके बाद गाइड पर काम शुरू हुआ, लेकिन दोस्तों, गाइड तो गाइड थी, कोई आम फिल्म जैसी तो थी नहीं। लिहाजा गाइड बनने की कहानी खुद गाइड फिल्म से कम रोमांचक नहीं है। इस कहानी में विवाद है, बड़े कलाकारों के अहंकार की टकराहट है, ईर्ष्या है, द्वेष है, पलटी मारने की घटनाएं हैं, राजनीतिक हस्तक्षेप है, धोखा है, हार है और आखिर में है जीत। जी हाँ, गाइड से जुड़ी कहानी में ये तमाम चीजें हैं। दोस्तों, गाइड बनाने का आइडिया देवानंद को तब आया था जब वो उन्नीस सौ बासठ में बर्लिन फिल्म फेस्टिवल के बाद लंदन और बाद में साहित्य के नोबेल पुरस्कार विजेता लेखिका पर्ल एस बक और Polish American TV film director Ted Danielewski के निमंत्रण पर न्यूयॉर्क गए थे। कहा जाता है कि इस मुलाकात के बाद देवानंद ने पर्ल एस बक को भारतीय लेखक आर के नारायण का उपन्यास द गाइड दी और कहा कि इसे पढ़ें और इस पर अपनी राय दें। इसके पहले पर्ल एस बक और टैड भारत आए थे और इंडो अमेरिकन प्रोजेक्ट पर काम करने का मन बनाया था। तब पर्ल एस बक देवानंद से मिली थी और उनसे कहा था कि वो एक अमेरिकी फिल्म में देवानंद को बतौर हीरो लेना चाहती हैं, लेकिन इस फिल्म की जो कहानी होगी उसका लेखक कोई भारतीय होगा। लब्बो-लुबाब ये कि वो चाहती थी कि किसी भारतीय लेखक के उपन्यास पर एक अमेरिकी फिल्म बने जिसके हीरो देवानंद हो। कहा जाता है कि तब लेखिका पर्ल एस बक ने कहा था कि देवानंद अकेले ऐसे भारतीय अभिनेता हैं जिन्हें अमेरिका और यूरोप के लोग पसंद करते हैं।
न्यूयॉर्क में देवानंद की पर्ल एस बक और टैड से मुलाकात उसी बातचीत का नतीजा थी। कहा जाता है कि लेखिका पर्ल एस बक और डायरेक्टर टैड दोनों को आर के नारायणन का उपन्यास द गाइड बहुत अच्छा लगा था और उनके हिसाब से इसमें काफ़ी संभावनाएँ थी। आर के नारायणन ने अपने उपन्यास पर फिल्म बनाने की सहमति दे दी। तय हुआ कि गाइड अंग्रेजी और हिंदी दोनों में बनेगी। पहले अंग्रेजी वर्जन पर काम होगा और फिर हिंदी में। कहा जाता है कि इसके लिए देवानंद ने एक और कंपनी खड़ी की जिसका नाम था नवकेतन इंटरनेशनल। अंग्रेजी वर्जन के डायरेक्टर के लिए टैड का नाम तय हुआ। हिंदी वर्जन के डायरेक्टर के लिए दो लोगों, चेतन आनंद और राज खोसला में से एक को तय करना था। राज खोसला ने इसके पहले देवानंद के लिए सीआईडी, काला पानी, सोलहवां साल और बंबई का बाबू डायरेक्ट किया था। डायरेक्टर के बाद फिल्म की हीरोइन रोजी के लिए तलाश शुरू हुई। टैड ने English speaking actress Leela Naidu का नाम सुझाया, लेकिन देवानंद ने मन में रोजी के लिए वहीदा रहमान सोच रखा था। विजय आनंद की आत्मकथा की लेखिका अनीता पाधे के अनुसार रोजी के लिए पहले वैजयंती माला का नाम सुझाया गया था, लेकिन टैड ने इसे ये कहते हुए खारिज कर दिया कि अमेरिकी लोग मांसल जिस्म वाली महिलाओं को पसंद नहीं करते। आखिर बात वहीदा रहमान पर ही आकर टिक गई, क्योंकि रोजी की भूमिका निभाने के लिए ये जरूरी था कि हीरोइन को डांस आता हो और वहीदा रहमान डांस में पारंगत थी। दोस्तों, वहीदा रहमान का नाम बतौर हीरोइन तय हो गया, लेकिन समस्या तब हो गई जब पता चला कि वहीदा रहमान पुरानी वजहों से डायरेक्टर राज खोसला के साथ काम नहीं करना चाहती थी। फिर डायरेक्शन के लिए चेतन आनंद को बुलाया गया, लेकिन यहाँ दूसरी समस्या थी। चेतन आनंद प्रिया राजवंश के मुरीद थे और वो चाहते थे कि रोजी का रोल वहीदा रहमान नहीं बल्कि प्रिया राजवंश करें। कहा जाता है कि देवानंद को अपने बड़े भाई चेतन आनंद की ये बात बिल्कुल पसंद नहीं आई और उन्होंने ये साफ कर दिया कि रोजी की भूमिका सिर्फ वहीदा रहमान ही निभाएंगी, कोई और नहीं। कुछ दिन ऐसे ही बीत गए। इस बीच गाइड में संगीत देने के लिए संगीतकार एस डी बर्मन का नाम तय किया गया। आखिर जनवरी उन्नीस में उदयपुर में गाइड की शूटिंग शुरू हुई। इस बीच पंजाब सरकार चेतन आनंद की फिल्म हकीकत का खर्च वहन करने को तैयार हो गई और चेतन आनंद अपनी फिल्म हकीकत बनाने के लिए चले गए। गाइड के निर्देशन का काम फिर अटक गया। आखिर ये जिम्मेदारी दी गई देवानंद के छोटे भाई विजय आनंद यानी गोल्डी को। विजय आनंद टैलेंटेड थे, यही वजह है कि उन्होंने गाइड का स्क्रिप्ट मात्र 18 दिनों में तैयार कर लिया था। 1975 में इस रिकॉर्ड की बराबरी की सलीम जावेद ने, जब उन्होंने फिल्म दीवार की स्क्रिप्ट 18 दिनों में तैयार कर ली। किताबें बताती हैं कि गाइड का अंग्रेजी वर्जन 1964 में तैयार हो गया और ये फिल्म अमेरिकी में 1964 में रिलीज भी हो गई। किताबें बताती हैं कि अमेरिका में गाइड को अच्छा रिस्पॉन्स नहीं मिला, किताबें ये भी बताती हैं कि फिल्म को लेकर देश में तब एक नया विवाद उठ खड़ा हुआ था। फिल्मी दुनिया से जुड़े कुछ लोगों ने कहा था कि ये फिल्म व्यभिचार को बढ़ावा दे रही है, यानी अडल्ट्रस है, आपत्तिजनक है, इसीलिए इस फिल्म पर प्रतिबंध लगा देना चाहिए। कहा जाता है कि इस विवाद के बाद तत्कालीन सूचना एवं प्रसारण मंत्री इंदिरा गांधी से गुहार लगाई गई कि वो इस मामले में हस्तक्षेप करें और फिल्म को रिलीज करने की अनुमति दें। आखिर इंदिरा गांधी के हस्तक्षेप से इस फिल्म को पास कर दिया गया। गाइड 8 अप्रैल उन्नीस सौ छियासी को भारत में रिलीज हो गई।
काम?
जैसा मैंने आपसे कहा, मेरा काम है अपनी आंखों से दूसरों को दिखाना, टूटे हुए खंडरात में इतिहास जगा देना। जी मैं जबान से लफ्जों की तस्वीर खींचता हूँ, अतीत तो सब दिखाते हैं, मैं कभी कभी भविष्य भी दिखाता हूँ। <laughs>
इंदिरा गांधी ने तब कहा था कि देवानंद बहुत तेज बोलते हैं। दोस्तों, गाइड का सबसे मजबूत पक्ष इसका संगीत था।
झलक झल झल झनक झन झन पिया तो से।
कहा जाता है कि इस फिल्म का एक गाना तैयार करने के बाद संगीतकार एस डी बर्मन को दिल का दौरा पड़ा था और वो अस्पताल में भर्ती थे। जब एक दिन देवानंद उनसे मिलने अस्पताल गए तो एस डी बर्मन ने कहा कि वो उनकी जगह किसी और संगीतकार को ले लें क्योंकि उन्हें ठीक होने में वक्त लगेगा। देवानंद ने एस डी बर्मन को कहा कि ये फिल्म उन्हीं को दिमाग में रखकर प्लान की गई है, इसीलिए वो किसी और संगीतकार को नहीं ले सकते। कहा जाता है कि इस पर संगीतकार एस डी बर्मन ने देवानंद से पूछा था, मान लो अगर मुझे कुछ हो गया तो तुम क्या करोगे? इस पर देवानंद ने कहा था, भगवान न करे ऐसा कुछ हो, लेकिन अगर ऐसी स्थिति आई तो मैं आपके सिर्फ एक गाने को लेकर ये फिल्म रिलीज कर दूंगा। ऐसा था संगीतकार एस डी बर्मन के काम में देवानंद का भरोसा।
वहाँ कौन है तेरा मुसाफिर जाएगा कहाँ।
इस एपिसोड में आज बस इतना ही। अगर अब तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अब जरूर कर लें। अब आपसे हमारी मुलाकात होगी अगले एपिसोड में। तब तक के लिए हमें दीजिए इजाजत। नमस्कार।